हाय, इस video में हम पढ़ेंगे the right to information act 2005। देखिए, ये जो एक्ट है right to information act 2005, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्ट है, क्योंकि इस एक्ट के जरिए मेनली आप information ले सकते हैं किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से, एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर। तो ये जो ये जो information लेंगे, इससे क्या हो जाएगा, इससे सरकार की जो अकाउंटेबिलिटी, सरकार को हम अकाउंटेबिलिटी रख सकते हैं जो भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है उनको, और एक ट्रांसपेरेंसी को प्रमोट कर सकते हैं, जिससे कि करप्शन से हम लड़ सकेंगे। और देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है इसमें कि लोग जो है, जो information लेंगे उससे क्या हो जाएगा, उससे लोग विजिलेंस रहेंगे, अवेयर रहेंगे, जो भी फंक्शनिंग होती गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस की, उससे वो अवेयर रहेंगे, विजिलेंस रहेंगे कि सरकार के अंदर हो क्या रहा है, सरकारी ऑफिस में हो क्या रहा है। तो इससे जो है, जो डेमोक्रेसी है मेनली ये एक पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी बन जाती है। ये इस एक्ट से, right to information act से, ये जो पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी है ये बहुत ज़्यादा मजबूत बन जाती है, क्योंकि इसमें क्या है, गवर्नमेंट के साथ जो सिटीजन है वो भी एक तरह का अपने आप को पार्टिसिपेट कर रहा है through asking the through asking the information, information seek करते हुए, मतलब information लेते हुए गवर्नमेंट को एक अकाउंटेबल बनाता है। तो इसमें क्या है, मेनली आप information जो है आप आरटीआई ऑनलाइन के थ्रू भी इसको मतलब information को ले सकते हैं, जो कि जो ये आरटीआई ऑनलाइन है, ये जो पोर्टल है मेनली ये क्या है, ये सभी जितने भी पब्लिक अथॉरिटीज़ होती है जो रजिस्टर करती है, ये सभी इसमें कवर होती है। और ये किसके अंडर आते हैं सभी, ये आते हैं सेंटर information commission के अंडर आती है, ठीक है। तो इससे जरिए आप क्या कर सकते हैं, information को ले सकते हैं। और इसमें सभी जो इंस्टीट्यूशंस है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस हो या स्टेट गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस हो, या कोई भी जो पब, अगर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन भी है जिसको अगर पब्लिक अथॉरिटी उसको सपोर्ट करते हैं तो वहाँ से भी आप information ले सकते हो। तो इस information में मेनली मेनली क्या इंक्लूड होता है, इसमें जैसे जो इंस्पेक्शन ऑफ वर्क है, डॉक्यूमेंट्स है, रिकॉर्ड है, या कोई ऐसी जो सर्टिफाइड सैम्पल्स है या मटेरियल्स है, ये सभी की आप information ले सकते हैं। तो इसमें आप information किस टाइप से लेंगे, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको रिक्वेस्ट करना पड़ेगा पब्लिक information ऑफिसर्स को। ये हर डिपार्टमेंट में, हर ऑफिस में एक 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 नॉमिनेटेड एक पब्लिक information ऑफिसर्स होता है फॉर this purpose, इस आरटीआई के लिए ही स्पेशली ये ऑफिसर्स होता है। तो जब आप आरटीआई आरटीआई फाइल करेंगे तो आपको ये बताना पड़ेगा कि आप किस टाइप की information लेना चाहते हो और कहाँ से लेना चाहते हो, तो एड्रेस लिखेंगे। और दूसरी चीज़, आपको आपको ये जो information है ये पोस्ट के थ्रू भी आप भेज सकते हो या आप खुद जाके भी इसको सबमिट कर सकते हो। आपको हिंदी या इंग्लिश या जो भी उस एरिया की जो भी लैंग्वेज होगी उस लैंग्वेज में आपको information मिल जाएगी।
उसके बाद अगर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी ना, वो विद इन थर्टी डेज़ मिल जाएगी। अगर मान लीजिए आपको थर्टी डेज़ के अंदर इन्फॉर्मेशन मिल भी जाती है but you will not satisfy with that information तो आप क्या कर सकते हैं, दोबारा अपील कर सकते हो और अपील कर सकते हो जो अपीलेट अथॉरिटी होगा। तो ये जो अपीलेट अथॉरिटी होता है, ये उस, ये जो पीआईओ होता है, उससे ये सीनियर अधिकारी होता है। तो उसके बाद ये भी क्या करेगा, ये फिर उसके बाद उसकी इंक्वायरी करेगा। सो विद इन थर्टी डेज़ आपको ये फिर दोबारा उसका रिसिप्ट देगा, मतलब विद इन थर्टी डेज़ आपको उसका रिप्लाई देगा। तो अगर रिप्लाई में फिर भी आप अगर सेटिस्फाई नहीं होते हो with the appellate authority also, तो फिर आप क्या कर सकते हो, आप जो सेंट्रल information कमीशन है उसमें, या अगर स्टेट का है तो स्टेट information, अगर जिस टाइप की जो पब्लिक ऑफिस है, अगर सेंटर की है तो सेंट्रल information कमीशन में आप फाइल करोगे, या स्टेट का अगर ऑफिस है तो स्टेट information कमीशन में आप फाइल करोगे। तो फिर उसके बाद विद इन नाइन्टी डेज आपको उसकी information मिल जाएगी। तो आप information जो है या किसी भी मतलब information जो है, आप कोई भी जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है या कोई पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है या जो मेनली सेंट्रल गवर्नमेंट के है या यूनियन टेरिटरी, अगर आप स्टेट स्टेट ऑफिस से अगर information लेना चाहते हो तो उसमें स्टेट information कमीशन को आप फाइल करोगे, वो भी आपको विद इन नाइन्टी डेज आपको उसका रिप्लाई देगा। ठीक है, तो इसके अंदर मेनली आपको सेम जैसे सेंटर के लिए, सेंटर में जैसे फाइनेंस इंस्टीट्यूशन से आप information ले सकते हो, पब्लिक सेक्टर अंडर के अंडरटेकिंग से इंस्टीट्यूशन इनमें से information ले सकते हो, वैसे स्टेट के अंदर भी आप जो स्टेट का जो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन होता है या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग होती है जो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आते हैं मेनली, उनसे आप information ले सकते हो। तो इसमें क्या है, आपको इसमें डॉक्यूमेंट्स हो गए, इसमें फिर उसके बाद जैसे आप उनको फाइल करोगे तो 90 डेज़ के अंदर वो क्या करेंगे, आपको उसका रिप्लाई देंगे। तो जब वो रिप्लाई देंगे तो एक्चुअली वो कुछ इंक्वायरी बिठाते जिसमें जो अपीलेट अथॉरिटी होता है मेनली उससे एक तो डॉक्यूमेंट वो मांगेंगे, या वो फिर दोबारा एक कोई पीआईओ उसके लिए अपॉइंट कर देंगे, या कोई पब्लिकेशन जो होगी स्पेसिफिक information के लिए वो आपको प्रोवाइड कर देंगे अगर अवेलेबल होगी तो। इस टाइप से जब आप फाइल करते तो इस तरीके स्टेजेस से आप गुजरते हैं मेनली। देन जो सेंट्रल information कमीशन होता है या स्टेट information कमीशन होता है, ये जो है दोनों, ये एक हाई पावर्ड इंडिपेंडेंट बॉडी होती है ये, जो कि मेनली एक्ट जो जो राइट टू information एक्ट है इसके तहत ये दोनों बॉडी बनाई गई है। तो इनका ये जो है information, जो सेंट्रल information कमीशन और स्टेट information कमीशन, इनके पास पावर हो जाता है कि वो कोई भी जो अगर information नहीं दे, दे पाता है कोई पीआईओ तो उनके ऊपर ये क्या कर सकते हैं, पेनाल्टी भी लगा सकते हैं।
तो ये जो इन्फॉर्मेशन है, आप ये गवर्नमेंट के सभी लेवल से आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, जैसे यूनियन लेवल, स्टेट लेवल या लोकल लेवल से इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। इस तरीके से आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इस एक्ट के तहत बहुत कम लोगों को एग्जेम्प्ट किया गया है, कुछ सिक्योरिटी रीजन से कुछ ही लोगों को बस एग्जेम्प्ट किया गया है। तो इससे हमें ये समझ में आता है, जो जो पहले एक बोला जाता था कि एक जो पहले जो कल्चर था, किसका सीक्रेसी का कल्चर था कि सीक्रेट है सभी कुछ, सब कुछ सीक्रेट है, अभी वो क्या हो गया, ओपननेस हो गया, जिससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ी है। किसकी, जो गवर्नमेंट की जो वर्किंग है उसकी ट्रांसपेरेंसी बढ़ी है, ठीक है। थ्रू this RTI, RTI होने के वजह से, आरटीआई आने के वजह से जो एक पहले चल रहा था कि चल एक एक कल्चर चल रहा था कि जो जो गौर, जो वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट है, इसकी जो इन्फॉर्मेशन है गवर्नमेंट की, वो क्या है, सीक्रेसी है, ठीक है, सीक्रेट है। तो अभी वो कल्चर क्या बन गया है, अभी आरटीआई आने से एक ओपननेस का कल्चर बन गया, जिससे ट्रांसपेरेंसी आई मेनली गवर्नमेंट के वर्किंग में, क्योंकि अभी गवर्नमेंट हर चीज़ की इंफॉर्मेशन, मैक्सिमम इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर रहा है थ्रू दिस एक्ट. तो इसके हम कुछ क्रिटिकल ऑब्जर्वेशन देखते हैं। देखिए, जो आरटीआई है, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, इसके कुछ चैलेंजेस भी है, इश्यूज भी है। जैसे क्या-क्या इश्यूज है इसमें, एक तो इसको बनाया गया कि आप किसी भी पब्लिक जो ऑफिस है, पब्लिक हो गई, अगर प्राइवेट भी है तो अगर उसमें गवर्नमेंट या मतलब प्राइवेट का कुछ इंटरफेरेंस है या प्राइवेट उसको कुछ उसके अंडर में आती है, अगर वो प्राइवेट इंफॉर्मेशन भी पब्लिक की पब्लिक ऑफिस के अंडर आती है तो उससे भी आप इंफॉर्मेशन ले सकते हो। लेकिन इसमें कुछ चैलेंजेस है, जैसे कि क्या होता है, लोग पूरी तरह से अवेयर नहीं है। सबसे पहली चीज़ तो इस आरटीआई एक्ट से रिलेटेड उनको ये भी नहीं पता है कि किस तरीके से इसमें फाइल किया जा सकता है। तो ये कुछ चैलेंजेस है मेनली हम देख रहे हैं। उसके बाद जो जो इन्फॉर्मेशन मिलती है तो वो क्या होती है, इनएडिक्वेट होती है, पुअर क्वालिटी की होती है, एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन हमें मिल नहीं पाती है फ्रॉम द पब्लिक अथॉरिटीज़। तो ये भी एक चैलेंज हो गया, ये भी एक इश्यू हो गया। उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन लेता है उसको बहुत सारी चीज़ों से सामना करना पड़ता है। तो उसके बाद क्या है, जो भी जो भी उनको थर्टी डेज़ के अंदर जो पीआईओ होता है तो उसको थर्टी डेज़ के अंदर इन्फॉर्मेशन देना होता है, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन देने में फेल हो जाता है। और उसके बाद उसके पास जो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स होता है पीआईओ, उसके बाद कोई स्किल नहीं होता है जिससे वो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन दे सके, क्या इन्फॉर्मेशन की गई है वो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन दे नहीं पाता है। देन अभी भी बहुत सारे ऐसे ऐसे चैलेंजेस है, एफर्ट है जो कि मेनली पीआईओ झेलता है, तो उसको ट्रेनिंग की आवश्यकता है मेनली। देन पीआईओ के पास बहुत सारे बहुत सारे कमिटमेंट होते हैं, तो उससे अभी इस काम के लिए मेनली जो इंफॉर्मेशन देने के लिए तो उसके लिए डीमोरलाइज रहता है मेनली, उसका कमिटमेंट पूरा नहीं कर पाता है वो, और एब्सोल्यूट रिकॉर्ड मैनेजमेंट होता है उसके पास, इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि जो भी पीआईओ से अगर कोई वो इन्फॉर्मेशन देता नहीं है या उससे कोई गलती हो जाती है तो उसको डील करने के लिए कोई स्ट्रिक्ट कोई स्ट्रिक्ट ऐसे उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं होती है मेनली। और उसके बाद ये क्या है, जैसे जो इन्फॉर्मेशन मैक्सिमम जो लोग मांगते भी है इन्फॉर्मेशन, चलिए इन्फॉर्मेशन मांगते भी है तो वो फिर मतलब सिली नेचर की होती है, मैक्सिमम जो क्वेरी होती है वो सिली नेचर की होती है। एग्जैक्ट जिस तरह से इन्फॉर्मेशन लेना चाहिए, जिस लिए ये एक्ट लाया गया है, okay, right to information act 2005 ये जो लाया गया है तो उस हिसाब से लोग उसमें से क्वेरी करते भी नहीं है। तो इस तरह से हमने देखा कि बहुत सारे चैलेंजेस है, ठीक है, बहुत सारे चैलेंजेस है related to the functioning of the RTI, जो हमने वन बाय वन यहाँ पे जाना है, related to the PIO and related to the RTI and related to the citizen. दोनों हम मतलब तीनों तरीके से हमने जाना है, सिटीजन से क्या क्या दिक्कतें हो रही है, उसके बाद एक्ट में क्या क्या दिक्कतें हैं और पीआईओ की क्या क्या दिक्कतें, ये हमने मेनली जाना है, ठीक है। और हमने यहाँ पे ये भी जाना किस तरह से आप इंफॉर्मेशन ले सकते हो, इस आरटीआई एक्ट के अंदर कौन-कौन कवर हो जाता है, और एट लास्ट हमने इसको अच्छे से समझ लिया है, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005। तो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे, दैट इज दी लोकपाल। तो, तो इसमें इस वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद, बाय बाय।